नमस्कार दोस्तों जिस घर में महिलाएं बेहने सुब ओड कर जल्दी खाना बनाती हैं घर की साफ सफाई करती हैं तो ये वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि लच्मी जी किसके घर में निवास करती हैं और वो कौन सा घर है जिसके घर में कभी गरीबी की चप ये वेट में नहीं आता है हमेसा एक मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रहीं हो जिससे आपको पता चल जाएगा कि लच्मी जी किसके घर में निवास करती हैं और किसके घर से रूठ कर चली जाती हैं बहुत समय की बात है नारद मुनी आकास में टहल रहे थे तो वो टहलते टहलते कुछ दूर तक चले गए तो नीचे वो देखते हैं क्या कि एक बहुत ही गरीब आदमी जोर जोर से रो रहा था और वो अपनी फसलों को देख रहा था और बहुत परेशान था उसका दुख और परिशानी नारद मुनी से देखा नहीं गया और वो धर्ती पे उतर आये और उस आदमी के समीव जाकर पूशते हैं कि भाई तुम इतना क्यों रो रहे हो तुमारी जिन्दिकी में कौन सा ऐसा दुख है तुम उससे बताओ अगर मेरे समचा का समधान कर सकता हूँ तो वो बैक्ती अपना सारी ब्यथा नारद मुनी को बताता है कि उसकी पत्नी जब थी तो घर में किसी चीज की कमी नहीं थी उसकी पत्नी का देहान थो गया और फिर उसकी बेटी ही घर का सारा काम करती थी और उसके लिए खाना भी बनाती थी तो उसकी घर में बहुत ही ज़्यादा दरिद्रता आ गई है और लश्मी जी उसके घर से रूट कर चली गई है तो नारदमुनी बोलते हैं कि मैं आपकी समस्या का समाधान जरूर करूँगा आप मेरा इंतिजार कीजिएगा यह कहके नारदमुनी अंतरध्यान हो जाते हैं और वह सीधे माता लच्मी के पास जाते हैं और जाकर के माता लच्मी को करते हैं प्रणाराम और बोलते हैं कि माता लच्मी मैं आपके समझ एक प्रश्न लेकर के आया हूँ और बहुत उमीद लगा के आया हूँ कि आप मेरे इस प्रश्न का उत्तर देंगी तो माता लच्मी बोलती हैं कि आप तो भगवान विश्नु के शाथ रहते हैं तो आपके प्रशनों का उत्तर तो भगवान विश्नु अच्छी तरह से दे सकते हैं तो फिर आप मेरे पास क्यों आए हैं तो नारद मुनी बोलते हैं कि नहीं माता आप ही मेरे प्रशनों का उत्तर दे सकती हैं मैं एक बैक्ति से मिल कर आया हूँ जो बहुत ही ज़्यादा दुखी और परेशान है तो मैं उसकी समस्या का समधान करना चाहता हूँ तो मा मैं उससे वादा कर चुका हूँ कि मैं उसकी समस्या जरूर से जरूर उसकी समस्या का समधान करूंगा तो आप मेरी इस उलजन को दूर करिए तो माता लचमी माता बोलती है कि नारद जी मैं आपको एक कथा सुनाती हूँ और जब ये कथा समाथ हो जाएगी तो फिर उसके बाद अंत में मैं आपको बताऊंगी कि उस आदमी के साथ ऐसा क्यों हो रहा है एक नगर था, नगर में एक घर था, घर में एक बैक्ती था जिसका नाम था स्याम, जो बहुत आलसी था और दीन राद चार पाई पे सोया रहता था वो उटता भी नहीं था वो ये करवट जैसे सोता था तो वो राद भर वैसे का वैसा ही सोया रहता था उसकी पत्नी जब उसके समीप आती थी तो वो पत्नी के तरफ अपना पीट कर देता था और बस आलसी में सोया रहता था उसकी पत्नी देख कर समझ गई थी कि ये जिन्दिगी में कुछ करेगा नहीं बस ऐसे ही चार पाई पे सोया रहेगा देखते देखते दीन बीटता चला गया एक दिन उसकी पत्नी आ करके उसको बोलती है स्वामी आप दीन रात सोय रहते हैं आप अपने सरीर को भी नहीं राते हैं तो आप चार पाई पे बैठे बैठे ही कोई काम क्यों नहीं कर लेते वो बैती सोचने लगता है वो दो-चार घंटा सोचता है फिर उसके बाद बहुत खुस होकर कि अपनी पत्नी से बोलता है सोच लिया हूँ कि मुझे बैठे-बैठे क्या करना है तो उसकी पत्नी जल्दी से कीचन में जाती है और एक ठाली में आलू और प्याज लेकर के आती है और उसके सामने रख देती है कि स्वामी आप बैठे-बैठे ये सबजी को काट दीजिए उसका पती सबजी की और ध्यान नहीं देता है और फिर वो अपने सोच पे ही कायम रहता है फिर वो सबजी का ठाली रख कर उसकी पत्नी चलियाती है दूसरा काम करने के लिए जब वो एक घंटे बाद आती है तो वो क्या देखती है कि उसके पती चार-पांच मख्य मारे कर रखे रहते है और कूद-कूद कर मख्य मारने का प्यास करते है तो उसकी पत्नी बोलती है, स्वामी आप ये क्या कर रहे हैं, तो उसके पत्नी बोलते हैं कि मैंने देखो कितना बड़ा काम कर दिया है, मैं पांच से दस मक्खी मार चुका हूँ और मैं बहुत जल्दी ही एक हजार मक्खी मारूंगा, और वो इस कारी के लिए तन मन से सोजाता है कि उसको खुसी बरदास नहीं होता है, और वो पूरे नगर में गोंगों कर चिला चिला के कहता है कि मैंने एक हजार को मार गिराया, एक हजार को मार गिराया, नगर के वासी उसकी आवास सुनकर डर जाते हैं, क्योंकि पास के जंगल में बहुत सारे दुष्ट राचहस थे, जिससे गाँवाले बहुत ही जादा परिसान थे, तो वो लोग सोचते हैं कि इतना ये बहादूर है कि एक साथ एक हजार राचहस को मार गिराया, इसके मतलब है कि इसके अंदर बहुत ही जादा सकती है, इससे भाई बच किराना पड़ेगा, इसलिए उन लोग एक हजार मार उसका नाम रख दिए, एक हजार मार, एक हजार मार के नाम से वो वहाँ पर प्रशिद हो गया, धीरे धीरे ये बात राजा तक जाती है, और राजा सोचने लगता है कि इतना ताकतवर इंसान मेरे नगर में है, तो मैं उसको अपने सेना पती के रूपे में, करके आते हैं राजा के पास पहले तो वो नहीं आ रहा था बहुत डर रहा था कि मैं नहीं जाओंगा राजा के सामने उसकी पत्नी भी बहुत ही जादा डरने लगती है कि क्यूं राजा के सामने मेरे पती को लेके जा रहे हैं सब तो वो लोग बोलते हैं कि आपके पती बहु नुक्त करने के लिए क्योंकि राजा को संका था कि बगल पडोसी राज उस राज पर हमला करने वाला था इसलिए उनको एक ताकतवर सेनापती की तलास थी तो फिर क्या होता है कि वह उस स्याम को अपने सेनापती के पद पर नुक्त कर दिया जाता है तो वह जो स्याम था वह बहुत ही ज़्यादा खुस होकर घर वापस आता है और अपनी पत्नी को खुस खुस होकर बताता है कि आज मुझे बहुत ही बड़ा सफलता मिल गया है राजा मुझे सेना पती के रूप में मुझे सेना का सेना पती बना दिये हैं और मैं बहुत ही ज़्यादा खुस हूँ कल यूद है और मुझे कल जल्दी जाना होगा राजमहल में। उसकी पत्नी ये बात सुनकर बहुत ही जादा डर जाती है। और वो सुवसव उटकर अपने पती को घोड़े से बान देती है। बहुत ही मजबूती से। तो उसके पत्नी बोलते हैं कि तुम मुझे इतने मजबूती से क्यों बान रही हो। तो वो उसकी पत्नी बताती है कि मैं आपको इसलिए बान रही हूँ ताकि आप उत्सा में आएंगे और युद नहीं करेंगे तो गुस्टा में आकर राजा मेरे पती की हत्या न कर दे इस डर के वज़ा से वो अपने पती को घुड़े के साथ बांध रही थी तब तक सेना आ जाती है उसको लेने के लिए एक हजार मार को और एक हजार मार को लेकर सेना पती चल एक अंख बजता है दोनों सेना आपस में युद शुरू कर देते हैं और ये जो था एक हजार मार चुपके से जंगल में जाकर छूप जाता है लेकिन एक हजार मार का जो सेना लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर थे और सामने वाले सेनिक को मार भगाए युद में ब यार मार को बहुत ही ज़्यादा मतलब इज्जत देते हैं मान सम्मान देते हैं और पूछते हैं कि आपकी सफलता का राज क्या है आप सभी को बताईए कि आपकी सफलता का क्या राज है आप इतने बहादूर हैं और मेरे नगर में रहते थे और किसी की नजर नहीं पड़ी आपके उपर तो आपकी सफलता के पीछे किस का हाथ है क्योंकि मैंने सुना है हर सफल व्यक्ति के पीछे उसकी पतनी का हाथ होता तो वो स्याम बोलता है कि जी राजा जी आप सही बोल रहे हैं मेरी सफलता के पीछे मेरी बहादूर और समझदार पतनी का हाथ है आप साइड म आईए मैं आपको अपनी सारी कहानी बताता हूं कि मैं कैसे इतना बहादुर बना तो राजा बोलते हैं कि नहीं तुम सभी के समझ अपनी बीरता की कहानी बताओ तो वो हजार मार बोलता है कि नहीं मैं आपको अपनी कहानी सब के सामनी नहीं बताऊंगा आपको मेरी कहाने जानने के लिए मेरे घर चलना होगा तो राजा जी स्याम के साथ उसके घर जाते हैं वहाँ जाके देखते हैं कि उसकी पती बड़ी बेसरब्री से अपने पती का इंतिजार कर रही होती है वो राजा जी को देखकर और अपने पती को देखकर बहुत ही ज़दा खुस होती है और बहुत ही आदर सतकार से उनको अपने घर में लाती है और बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान बना करके राजा को और अपने पती को खिलाती है वो पकवान आधा बना चुकी होती है बस थोड़ा बहुत काम रह गया था तो वो उसको भी खतम करके फटाक से राजा को और अपने पती को कई तरह के अच्छे अच्छे पकवान परोस्ती है और उनको अच्छे आधर सत्कार भाव से खिलाती है तो राजा ये बोलते हैं कि हजार मार तुमने तो बताया नहीं अपनी सक्ती का राज तुम तो यहां पर मेरा आधर सत्कार कर रहे हो तो हजार मार बोलता है कि अभी मैं बता रहा हूँ मेरी सफलता का राज मेरी पत्नी है जो सुब में उठती है जल्दी और जल्दी उठकर पूरे घर की साफ सफाई करती है और खाना बनाती है जल्दी खाना बनाने से क्या होता है कि बच्चे अगर स्कूल पढ़ने जा रहे हैं तो वो खाना खाके जाएंगे अगर आप बाहर काम करने जा रहे हैं तो आप खाली पेट नहीं जाएंगे आप खाना खा के जाएंगे ये है मेरी सफलता का राज कि कोई भी अगर और इस्तरी जल्दी अपने काम को खतम करे समझदारी से घर का काम करे तो उसकी घर में कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं हो तो उसकी बात सुनकर राजा जी बहुत प्रसंद होते हैं और उसकी पत्नी को उपहार स्वरूब धेर शारी मुद्राये देते हैं सोने के तो फिर उसके बाद दे करके वो राजमहल वापस चले जाते हैं तो फिर लचमी मा बताती है नारद मुनी को कि देखिए इससे आपको क्या सीख मिला कि जिस घर में इस तरी पूरे साब सफाई से घर का काम करें पूजा पाठ करें बड़ो का सम्मान करें आदत सतकार करें किसी की साथ गलत बेवार न करें तो उसके घर में लचमी हमेशा टिकी रती है और जहां जिस घर में इस तरह का काम नहीं होता है तो मैं रूट कर चली जाती हूँ उस बैक्ती के घर में भी यही चीज़ हुआ था उसकी पत्नी जब जिन्दा थी तो वो सारा काम आदर सतकार के साथ करती थी जब उसकी पत्नी नहीं है इस दुनिया में तो उसकी बेटी सारे नियम तोड़ चुकी है न वो पूजा पाट करती है न वो टाइम से कोई काम करती है जिसकी वज़ा से मैं रूठ गई हूँ अगर वो बैक्ती अपनी बेटी के साथ मिलकर अपने घर के नियम को सुधार ले तो उसका दिन बदल जाएगा तो लचमी मा नारद मुनी से बताती है कि जिस घर में पाच काम होते हैं मैं उस घर में निवास करती हूँ पहला स्वच्छता जिस घर के कोने कोने में सफाई होती है घर शाफ रखा जाता है हर समान हर जगह पे रखा रहता है कोई भी समान इधर उदर बिखरा नहीं होता है जिस घर में सच्छता पे ध्यान रखा जाता है तो मैं उस घर में निवास करती हूँ दूसरा जिस घर में आदर और समान होता है बड़ों का सम्मान, किसी का अनादर नहीं होता है, दरवाजे पे अगर कोई आ गया, तो उसके साथ दुर्बेवार नहीं किया जाता है, मैं उसके घर में निवास करती हूँ, जिस घर में पूजा पाठ होता है, दिपावली की पूजा, शुक्रवार की पूजा और लचमी प निवास करती हूँ, जिस घर में धान का और दान का सही उपयोग होता है, मैं उस घर में निवास करती हूँ, जैसे पूजा पाठ में दान कीजिए, पंडितों को दान पून कीजिए, भोजन कराईए, और फिर अतिथी का स्वागत करिए, तो मैं उस घर में निवास करती झाल झाल